चलिए दोस्तों, स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर। स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप पढ़ सकते हैं quick point, organisation, special day, MCQ day, news of the day, NPYQs। आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें aman sir wifistudy, make sure आप उसी में जुड़े जिसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड हो। चलिए पहला करंट अफेयर आप सभी के सामने। अभी हाल फिलहाल में वीनस में एक्टिव वोल्केनोस जो है पाए गए हैं, ठीक है। ऐसा जो है नासा का जो मैगलन स्पेस क्राफ्ट है उसके द्वारा बताया गया। तो कुछ इमेजेस वीनस के सरफेस की कैप्चर की गई डिफरेंट ऑर्बिट से और पाया गया कि कुछ वॉल्केनिक एक्टिविटीज़ जो हैं ऑब्जर्व की जाएंगी, ठीक है। तो इसके बारे में पूरा जानेंगे कि कौन सा नासा मैगलन जो स्पेसक्राफ्ट है। पहले एक क्वेश्चन, ठीक है, जो आयरन रस्ट प्रोसेस है उसे हम क्या कहते हैं, तो आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। चलिए, तो ये स्टडी जो है बहुत पहले से चल रही है, ठीक है। अभी ओल्डर जो रडार इमेज जो है उसके एविडेंस से पता चल रहा है कि एक्टिव में जो वीनस में जो है एक्टिव वोल्केनोस हैं, ठीक है। 2.2 स्क्वायर किलोमीटर का एक वोल्केनिक वेंट जो है वीनस में देखने को मिला है, जिसका जो शेप है वो 8 महीने में चेंज हुआ है, जिससे पता चलता है कि वोल्केनिक एक्टिविटी है, कुछ मूवमेंट है उसमें। नासा का जो मैगलेनन मिशन है, ये वीनस का mission one of the most successful deep space mission रहा है आज तक का, ठीक है। ये फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट इमेजेस जो हैं पूरे एंटायर वीनस की मैगलेनन से ही देखने को मिली थी, जो कि डिस्कवरी प्लेनेट की जो है की गई थी, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको इसमें मिल सकता है। चलिए एक और करंट अफेयर देखिएगा, इंटर सर्विस ऑर्गेनाइजेशन बिल 2023, ये हाल फिलहाल में रखा गया बिल, ठीक है। कमांड कंट्रोल डिसिप्लिन बिल 2023 ये लोकसभा में इंट्रोड्यूस किया गया। अब इसका कारण क्या है, देखिए हमारे भारत की जो तीनों सेनाएं हैं, इंडियन आर्मी, नेवी और इंडियन एयरफोर्स, ठीक है, इन सभी को इंटीग्रेट करने के लिए ये शुरुआत की गई है, जिसमें एक डेजिग्नेटेड डेजिग्नेटेड मिलिट्री कमांडर जो है तीनों फोर्सेस की कमांड का चार्ज अकेला ले सकता है, ठीक है। तो बिल में जो है इन्हीं सब चीज़ों पे जो है जिक्र किया गया है, ठीक है, कि एक सिंगल 3 स्टार जनरल जो है Indian army, Indian navy, Indian air force तीनों का कमांड एक साथ ले सकता है। और पहले रूल क्या होते थे कि अलग अलग हुआ करते थे, जैसे इंडियन नेवी का अलग है, इंडियन आर्मी का अलग, इंडियन एयरफोर्स का अलग, तो उस उसी में बदलाव लाया जाएगा। पहले एक क्वेश्चन आप सभी के सामने, केल्विन किसकी यूनिट है, आंसर कमेंट बॉक्स पे दीजिएगा। अगर एट प्रेजेंट देखा जाए तो सोल्जर जो है अलग अलग डिफरेंट एक्ट के तहत जो है कमांड किए जाते हैं। नेवी एक्ट का 1975 है, एयरफोर्स एक्ट का 1950 है, आर्मी एक्ट का भी 1950 है। और अगर देखा जाए इंडियन आर्मी में, ठीक है, 7 कमांड आर्मी की है, 7 ही एयरफोर्स की है, 3 कमांड जो है आ, क्या बोलते हैं नेवी की है। और अगर हम इसको कंपैरिजन करें चाइना के साथ, तो चाइना ने अपनी जो पीपल लिबरेशन आर्मी है उसको रीऑर्गेनाइज किया था और 5 कमांड में कन्वर्ट कर दिया, सो that की कनेक्टिविटी तीनों ऑपरेशन जो हैं उसमें हो सके। सेम इंडिया भी करना चाहता है, डेफिनेटली इंडिया सबसे बड़ी फोर्सेस में से एक रखता है पूरी दुनिया में। चलिए एक और करंट अफेयर देखिएगा। हाल फिलहाल में 100 बेस्ट एयरपोर्ट की लिस्ट लाएगी ब्रिटिश कंसल्टेंसी स्काई ट्रैक्स के द्वारा। इसमें टॉप पे कौन सा जो है रहा, तो आंसर है इस बार ही चेंज हो गया। देखिए इस बार ही सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट है, अदरवाइज हर बात जो है, जो हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये हुआ करता था, लेकिन इस बार ये सिंगापुर चांगी एयरपोर्ट टॉप पे आ गया है। तो Hamad international airport second number पे है, हनेदा इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो जापान का है वो थर्ड नंबर पे है, ऐसे साउथ कोरिया का फोर्थ नंबर पे। इंडिया का परफॉर्मेंस बेकार है क्योंकि इंडिया का टॉप ट्वेंटी में एक भी एयरपोर्ट नहीं है। इंदिरा गांधी एयरपोर्ट भी छत्तीसवें नंबर पे है, तो ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। वर्ल्ड मोस्ट टैलेंटेड स्टूडेंट किन्हें घोषित किया गया, तो नताशा जो है इनको घोषित किया गया। कौन सी सिटी है इंडिया की जो सेकंड स्लोएस्ट सिटी में से एक है, ठीक है, ट्रैफिक की बात करें तो बेंगलोर। चलिए वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कौन सी सिटी में इंडिया का फर्स्ट जो है बिहेवियरल लैब जो है ऑर्गेनाइज किया जा रहा है, तो जयपुर में। राजस्थान की गवर्नमेंट जो है इन्होंने अप्रूव किया है कि इंडिया का जो फर्स्ट बिहेवियरल लेबोरेटरी है वो जयपुर में ऑर्गेनाइज किया जाएगा। उसका सेटअप जो है Patel Bhavan of Harishchandra Mathur Rajasthan institute of public administration जो है जो जयपुर में वहाँ पे होगा, एच सी में रीपा कहते हैं इसे। और इसको ऑर्गेनाइज कौन करेगा, ऑपरेट कौन करेगा, आई I am Udaipur जो है मैनेज और ऑपरेट करेगा इसको, ठीक है, है ना। तो इसकी फैकल्टीज इसमें जो होंगी। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, first PM Gati Shakti workshop western और सेंट्रल रीजन में ऑर्गेनाइज की गई, कहाँ पे, गोवा में। कौन सी यूनिवर्सिटी है जिसको स्टेटस मिला world first living heritage university, तो विश्व भारती यूनिवर्सिटी यूनेस्को की इसमें आई है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इंडिया और कौन सी कंट्री ने रिसेंटली एक joint commemorative postage stamp launch किया है, तो दोस्तों लग्जमबर्ग ने लॉन्च किया है, क्योंकि इंडिया और लग्जमबर्ग के पचहत्तर वर्ष पूरे हुए हैं दोस्ती के, फ्रेंडशिप के, तो इस ओकेजन पे दोनों का एक कॉमरेटिव जो है पोस्टेज स्टैम्प लाया गया, ये आप देख सकते हैं इमेज, ठीक है। डेफिनेटली इंडिया और लग्जमबर्ग में बहुत सारे जो है कनेक्टिविटी है। बीस पिछले बीस सालों में हमने स्टील सेक्टर पे ज़्यादा काम किया है। पोलवर्थ कंपनी जो लग्जमबर्ग की है वो इंडिया में काम कर रही है पिछले बीस सालों से, कोलैबोरेशन है, है ना। तो यूरोपियन कंट्रीज़ की अहमियत ज़्यादा है इंडिया के लिए भी, है ना। चीफ जस्टिस ऑफ, देखिए अभी seventy third chief seventy third foundation days हुआ था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया का, उसके जो चीफ ऑफ गेस्ट थे वो कौन से देश के थे, तो वो सिंगापुर के चीफ जस्टिस थे। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इंडिया ने पचास बसें जो है इकोनॉमिक असिस्टेंस स्कीम में किस देश को दी हैं, तो श्रीलंका को। एक और करंट अफेयर देखें, कौन सी स्टेट जो है ओवरऑल चैंपियन बनी है twenty six all India forest sports competition. तो दोस्तों ये जो फॉरेस्ट स्पोर्ट्स कंपटीशन हुआ है इसमें छत्तीसगढ़ जो स्टेट है ये पहले नंबर पे आई है, ठीक है। Twenty six all India forest corporation हुआ था, इसमें जो चीफ गेस्ट के रूप में आए थे तो हरियाणा के गवर्नर थे, ठीक है, बंडारू दत्तात्रेय हैं, ठीक है, जो आए थे चीफ मिनिस्टर चीफ गेस्ट के रूप में, है ना। चलिए उसके अलावा first edition national beach soccer championship का बीस तेईस का कहाँ पे, केरला में। Women under nineteen T twenty world cup बीस तेईस, ठीक है, इंडिया ने जीता किसको हरा के, तो इंग्लैंड को।
चलिए एक और कल एक सवाल पूछा गया था सैफरन प्लांट के कौन से भाग में से मिलता है, तो विजय दास का आंसर बिल्कुल सही, स्टिग्मा में से। आज का सवाल देखिएगा, ठीक है, इसमें से that act as a shield for absorbing ultraviolet radiation, तो कौन सा इसमें से शील्ड की तरह काम करता है? आसान क्वेश्चन, आंसर आप कमेंट बॉक्स पे दीजिए। देखिए टेलीग्राम चैनल आप aman sir wifistudy ज्वाइन करें, मेक श्योर कि आप aman sir wifistudy official इसे ज्वाइन करें, इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे कनेक्टेड हो उसी को ज्वाइन करेगा, ऑफिशियल लिखा होगा। आप बाकी कोर्सेज जो है परचेज़ कर सकते हैं लाइव अमन कोड से, ये आपका बेनिफिट ही रहेगा। जब आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको डिस्काउंट से ज़्यादा बेनिफिट रहते हैं और वो कोड लाइव अमन से होगा। Once you buy a course make sure कि आप एक बार कोड लगा लें लाइव अमन, जिससे आपकी फ़ीस एकदम डाउन हो जाएगी। कोई भी एग्जाम हो यूटिलाइज़ करिए इसे। बाकी सेशन को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thanks lot for watching.